साथियों, आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे एमजेपी रोहिलखंड यूनिवर्सिटी के English literature के सिलेबस के बारे में कि English literature का सिलेबस क्या है। बीए फर्स्ट ईयर में हमने क्या बोला, बीए फर्स्ट ईयर ना कि सेकेंड ईयर और फाइनल ईयर। सेकेंड ईयर और फाइनल ईयर का सिलेबस सेम है। हम बात कर रहे हैं बीए फर्स्ट ईयर की, जिन्होंने 2021 और 22 में बीए फर्स्ट ईयर में एडमिशन लिया और उनके पास English literature सब्जेक्ट है, तो वो इस वीडियो को बड़े ध्यानपूर्वक देखें कि हमारा सिलेबस क्या है और किस तरीके से इसमें कौन-कौन से चेंजेज हुए हैं, कौन-कौन से परिवर्तन हुए हैं, उन सब चीज़ों को बड़े ध्यानपूर्वक समझते रहिएगा। और एक चीज़ आपको समझने की ज़रूरत है कि पेपर पैटर्न भी चेंज हुआ है, साथ ही साथ में जो नंबरिंग देने की प्रक्रिया थी वो भी चेंज हुई है। वो सब चीज़ें एक एक करके हम लोग इस वीडियो में डिस्कस कर लेंगे। पहले क्या होता था कि हमारी एनुअली एग्ज़ाम होता था, यानी कि एक साल में एक ही बार होता था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब क्या है कि आपकी परीक्षा सेमेस्टर वाइज होगी और एक साल में दो बार परीक्षाएँ कराई जाएंगी, एक बार जनवरी में और दूसरी बार मई में। ठीक है, तो फिर मैं बोल देता हूँ कि पहले साल में एक बार परीक्षा होती थी, एनुअल एग्ज़ाम होता था, एक ही बार हम लोगों को बीए की परीक्षा देना होती थी। लेकिन अब 2021-22 से पूरा का पूरा सिलेबस भी चेंज हो गया है और हमारा जो परीक्षा देने का पैटर्न है वो भी चेंज हो चुका है, क्योंकि परीक्षा अब सेमेस्टर वाइज होंगी, फर्स्ट सेमेस्टर और सेकेंड सेमेस्टर। ठीक है, तो बीए फर्स्ट ईयर कितने भागों में डिवाइड होगा? फर्स्ट सेमेस्टर और सेकेंड सेमेस्टर में डिवाइड होगा। फर्स्ट सेमेस्टर का सिलेबस कौन-कौन सा है English literature का, उसी के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारे बच्चों में ये अभी तक बहुत कंफ्यूजन है, क्योंकि उन्होंने बीए फर्स्ट ईयर में एडमिशन तो ले लिया है और साथ ही साथ English literature को भी ले लिया है, लेकिन उनको ये नहीं पता है अभी तक कि हमको कौन क्या-क्या चीज़ें तैयार करना है, कौन-कौन से टॉपिक को तैयार करना है, कौन-कौन से बीए फर्स्ट ईयर में हमारे टॉपिक हैं और किस यूनिट में कौन-कौन से टॉपिक को रखे गए हैं। ठीक है, कितने नंबर में पेपर आएगा, रिटन एग्जाम कितने नंबर का होगा, प्रैक्टिकल कितने नंबर का होगा, और जो हमारा आ, स्कूल में यानी कि कॉलेज या महाविद्यालय में हमारा जो टेस्ट होगा वो कितने नंबर का होगा, उसके बारे में अभी हमको कुछ भी जानकारी नहीं है। तो वही सब जानकारी हम इस वीडियो में आपको प्रोवाइड कराएंगे। तो चलो शुरुआत करते हैं इस वीडियो को। English literature का ये सिलेबस है, देख लीजिएगा ध्यान से। English literature, ठीक है, English literature का 2020 और इक्कीस, सॉरी 21 और 22 के सिलेबस को हम डिस्कस कर रहे हैं। सेशन कौन सा हमारा 21 और 22। इसमें हमारा सिलेबस क्या-क्या है ज़रा एक बार इसको देख लीजिएगा। बीए फर्स्ट ईयर में अगर हम बात करते हैं तो देखिएगा कॉमन सिलेबस हमारा <clears throat> BA first year English literature और फर्स्ट ईयर में एक तो ये इंग्लिश फर्स्ट पेपर और ये English second paper. First paper जो हमारा होगा फर्स्ट सेमेस्टर में देखिएगा, इसमें प्रोज का और राइटिंग स्किल होगा। इसी तरीके से फर्स्ट सेमेस्टर में ही सेकेंड पेपर भी इंग्लिश प्रोज और राइटिंग स्किल का होगा। तो फर्स्ट सेमेस्टर को ही हम आज डिस्कस करेंगे। सेकेंड जो सेकेंड सेमेस्टर की वीडियो बनाएंगे वो अगली वीडियो होगी। तो चलो आज हम लोग डिस्कस कर लेते हैं सबसे फर्स्ट सेमेस्टर को। देखो यहाँ से चालू होता है हमारा बीए फर्स्ट ईयर का सिलेबस, और सिलेबस में भी हम यहीं पर रुक जाते हैं थोड़ी देर के लिए, समझ लीजिएगा। सिलेबस फर्स्ट पेपर में क्या होगा कि आपके जो English literature होता है वो 100 नंबर में डिवाइड होता है, जिसमें दो पेपर होते हैं। 50 नंबर में फर्स्ट पेपर होगा और 50 नंबर में सेकेंड पेपर होगा। क्लियर हो गया स्टूडेंट। अब 50 नंबर में भी अब डिवीजन कर दिया गया है, उसमें से आपका जो 50 नंबर होगा उसमें से साढ़े सैंतीस नंबर का रिटन एग्जाम होगा, साढ़े सैंतीस का रिटन एग्जाम, और साढ़े सात यानी कि सेवन पॉइंट फाइव नंबर में आपका क्लास टेस्ट टेस्ट होगा। क्लास से टेस्ट से मतलब मान लीजिए आप किसी भी महाविद्यालय में आप पढ़ते हो या बीए में आपने किसी भी कॉलेज में एडमिशन करवाया है महाविद्यालय में, तो वहाँ पर आपके टीचर्स के द्वारा एक क्लास टेस्ट लिया जाएगा और उसके नंबर कितने दिए जाएंगे आपको, साढ़े सात में से कितने दिए जाते हैं। ओके, साढ़े सात नंबर का वो फिलहाल क्लास टेस्ट होगा आपका। इसके बाद पाँच नंबर में क्या होगा, आपका एक असाइनमेंट जमा करवाएंगे, यानी कि प्रैक्टिकल या कोई प्रोजेक्ट सबमिट करवाएंगे, वो पाँच नंबर का। तो अब आप जोड़ सकते हो यहाँ पर, सॉरी माफ़ करिएगा ये साढ़े सैंतीस है, मैंने पैंतीस पॉइंट पाँच लिख दिया, हाँ थर्टी सेवन पॉइंट फाइव, यानी कि इस थर्टी सेवन पॉइंट फाइव में क्या हो गया, रिटन एग्जाम हो गया, तो थर्टी सेवन और इसको ऐड करोगे पैंतालीस नंबर ये हो गए और पाँच नंबर ये हो गए, तो टोटल कितने, पचास नंबर। आप यहाँ पर समझ लीजिएगा, देखो मैंने यहाँ पर मेंशन किया है कि मैक्सिमम मार्क जो है रिटन एग्जाम के कितने होंगे, साढ़े सैंतीस नंबर का, यानी कि थर्टी सेवन पॉइंट फाइव में रिटन एग्जाम होगा आपका। फाइव नंबर का असाइनमेंट और प्रोजेक्ट या प्रैक्टिकल आपको जमा करना है बना करके। इसके बाद साढ़े सात नंबर में यानी कि सेवन पॉइंट फाइव में क्लास टेस्ट होगा और टोटल फर्स्ट पेपर कितने, फिफ्टी मार्क का आएगा। इतना क्लियर हो गया। नेक्स्ट अब यहाँ पर English prose and writing skill first में देखिएगा, सबसे पहले यूनिट में क्या-क्या चीज़ें पूछी जाएंगी। Computer and writing skills in English आएगा आपका। फिर रिपीट करता हूँ, computer and writing skills in English में क्या-क्या चीज़ें आएंगी। पहला पॉइंट आएगा पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन आपको तैयार करके जाना है। दूसरे नंबर पे writing letter writing, letter writing में भी आप कंप्लेंट राइटिंग को तैयार कर सकते हो, लेटर तैयार कर सकते हो, एफआईआर कैसे लिखी जाती है, ओके, और उसका पेपर, आ, पैटर्न कैसा होता है, किस तरीके की टर्मिनोलॉजी यूज करते हैं और किस तरीके की, आ, शब्द चुनाव हमारा होता है एफआईआर लिखने में, वो सब चीज़ें आपको सीखना है, प्रैक्टिस करना है। इसके बाद ग्रीवेंस रेड्रेसल, ठीक है, और फिर letters, grievance, right to information यानी कि आरटीआई से रिलेटेड आप अगर किसी भी लेटर को यानी कि तैयार करना चाहते हो, लेटर लिखना चाहते हो, लेटर को सीखना चाहते हो कि आरटीआई हमको डालना है तो हम कैसे आरटीआई डालने के लिए या आरटीआई मांगने के लिए हम लेटर को कैसे लिखेंगे, वो सारी जानकारी आपको पता होना चाहिए। अगर इन सब चीज़ों के बारे में आपको जानकारी नहीं है तो अपने कंसर्न टीचर से जो भी आपको पढ़ाते हैं, ठीक है, उनसे इनके बारे में डिस्कस ज़रूर करिएगा, क्योंकि ये आपके फर्स्ट सेमेस्टर में और पहले पेपर में English literature के पहली यूनिट में रखा हुआ सिलेबस है, ठीक है। अब रिज्यूम को आप कैसे प्रिपेयर करते हो, प्रिपेयरिंग रिज्यूम क्या बोला, अब रिज्यूम, इसके बाद सीवी राइटिंग कैसे लिखेंगे। अब रिज्यूम और सीवी राइटिंग में क्या डिफरेंस होता है, what is the difference of CV writing and resume writing, ठीक है, उनके बीच में क्या अंतर होता है, ये भी चीज़ आपको पता होना चाहिए। अब जब सीवी राइटिंग आप लिख रहे हो तो किसका प्रयोग करके, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का प्रयोग करके आपको सीवी राइटिंग अपनी तैयार करना है, प्रिपेयर करना है। दूसरी चीज़ लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस और रिजाइनेशन। मान लीजिए आप किसी जॉब से रिजाइन करना चाहते हो और आप एक रिजाइन देने के लिए एक पत्र आपको लिखना है, तो उस पत्र को आप कैसे तैयार करोगे, उसका फॉर्मेट क्या होगा, वो सब चीज़ें पता हो। और फोर्थ पॉइंट आप बहुत ध्यान रखिए, प्रोफाइल, कि हमारा ये प्रोफाइल क्या क्या होता है। जैसे आप फेसबुक चलाते हैं तो फेसबुक पर भी अपना एक प्रोफाइल डालते हो और प्रोफाइल में बहुत सारी चीज़ों को आप ऐड करते हो, ठीक है। तो हम प्रोफाइल कैसे बनाते हैं, किस तरीके से लिखते हैं, बायोडेटा राइटिंग हमारा कैसा होता है। जैसे मान लीजिए हमने देखा होगा अखबार में भी बहुत सारा बायोडेटा दिया होता है, प्लस में अगर हम कहीं शादी विवाह करने के लिए जाते हैं तो तुमने देखा होगा कि बायोडेटा हमारा एक तैयार करवाया जाता है, उसमें हमारी personal life, personal interest, height, weight, colour, ये सब कुछ चीज़ें जो हैं क्या होती हैं, मेंशन होती हैं। तो ये सारी चीज़ें आप कैसे लिखोगे, फॉर्मेट क्या होगा, वो सब आपको प्रैक्टिस करना है, सीखना है, तभी आपको बीए फर्स्ट ईयर में अच्छे नंबर मिलने वाले हैं। अगर आप इन चीज़ों के बारे में नहीं जानते हो तो आपका पेपर बहुत अच्छा होने वाला नहीं है। तो आज से ही आप इनकी तैयारी करना शुरू कर दीजिएगा और आपका सिलेबस मैंने बता ही दिया है।
ठीक है। तो ये आ, और इसके बाद सेकेंड यूनिट में थर्ड यूनिट, फोर्थ यूनिट, ठीक है, ये आपके फर्स्ट पेपर का एक देखो, first unit, second unit, third unit, fourth unit, ठीक है। इसके बाद सेकंड पेपर आ जाता है, उसमें भी साढ़े सैंतीस का क्या है, रिटर्न है, पाँच नंबर का असाइनमेंट, साढ़े सात का क्लास टेस्ट हो गया, टेस्ट हो गया। इसमें क्या आएगा, फर्स्ट यूनिट में आपका पूरा इंट्रोडक्शन है, इतने सारे राइटर्स का, इतने सारे राइटर्स का इंट्रोडक्शन तैयार करके जाइएगा। सेकंड यूनिट में क्या करना है आपको, ये सब चीज़ें यानी कि टाइप ऑफ प्रोज या प्रोज स्टाइल, फिर प्रोज डिवाइस को तैयार करके जाना है, इनके अंदर कौन-कौन सी चीज़ें तैयार करना है वो, इनके बारे में आगे मैं डिटेल सब बताऊंगा, एक बार को देख लो कि सेकंड पेपर में क्या है। थर्ड यूनिट में प्रोज दे रखा है, प्रोज में पाँच चार राइटर आपके दे रखे हैं, और इसी तरीके से आ, फिफ्थ यूनिट में आपके दो राइटर दे रखे हैं, इनको तैयार करके जाना। तो ये था हमारा, आ, जैसे इसे हमने क्या बताया कि ये हमारे फर्स्ट सेमेस्टर का सिलेबस, और सिलेबस में हमने डिटेल से चर्चा आगे कर ही रहे हैं, ठीक है। वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा और आपको वीडियो के लास्ट तक बहुत महत्वपूर्ण जानकारी मिलने वाली है कि आपको पेपर तैयार कैसे करना है, क्या स्ट्रेटजी अपनाना है, वो सब चीज़ें, ठीक है। और ये आपके जनवरी तक आपको फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर हर हाल में तैयार कर ही लेना है, ठीक है साथियों। तो फर्स्ट पेपर में सारी चीज़ें हमारी क्लियर हो चुकी हैं लगभग। हमने आपको ये भी बता दिया कि ये जो English prose and writing skill में क्या-क्या चीज़ें हमको तैयार करना है। तो पहली यूनिट में जो हमको तैयार करना है वो क्या तैयार करना है कि कंप्यूटर और राइटिंग स्किल्स इन इंग्लिश, इस पर आधारित हमारी पूरी पहली यूनिट होगी। तो इसमें देख सकते हो आप किस तरीके से फर्स्ट यूनिट में कि सबसे पहला जो पॉइंट आपको तैयार करना है वो पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन को तैयार करना है। दूसरा लेटर राइटिंग, और लेटर राइटिंग में भी आप ध्यान बनाए रखिएगा, स्पेशली आपको complaint, FIR, grievance redressal और letter grievance, right to information यानी कि आरटीआई, इन पर आधारित हम किस तरीके से अपने लेटर्स को लिखेंगे उसके बारे में हमको विशेष ध्यान रखना है, ठीक है। लिखने का तरीका क्या होगा, हमारा पैटर्न क्या होगा, वो सारी जानकारी लेकर के जाएगा, तभी आप बीए फर्स्ट ईयर में अच्छे अंक ला सकते हो, ठीक है। दूसरा हम थर्ड की बात करेंगे तो इसमें आप रिज्यूम को कैसे तैयार करना है। रिज्यूम से मतलब वही आपका सीवी राइटिंग अलग होता है, थोड़ा सा रिज्यूम अलग होता है, तो उसके पैटर्न को अच्छा सा ख्याल रखना है कि रिज्यूम में हम कौन-कौन सी जानकारी को सम्मिलित करते हैं, इंक्लूड करते हैं, और सीवी राइटिंग में क्या-क्या चीज़ें होती हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा रिज्यूम और सीवी राइटिंग में डिफरेंस क्या है, रिज्यूम कब होता है, सीवी राइटिंग कब होता है, या सीवी राइटिंग जब हम लिखेंगे तो यूजिंग माइक्रोसॉफ्ट का प्रयोग करके हम कैसे लिख सकते हैं, वो सब चीज़ें आपको अच्छे से सीख करके जाना है। अगर इन सब चीज़ों के बारे में जानकारी नहीं है तो अपने किसी भी कंसर्न टीचर से जा कर के इसके बारे में बेहतर जानकारी इसको कलेक्ट करिएगा, क्योंकि हमारा एग्ज़ाम बहुत जल्दी होने वाला है। दो से तीन मंथ में एग्ज़ाम हो जाएगा। हंड्रेड परसेंट जनवरी में आपके फर्स्ट सेमेस्टर की परीक्षा हो ही जाएगी। ठीक है, इसके बाद हम बात करेंगे लेटर एक्सेप्टेंस की, आ, कि हम लेटर एक्सेप्टेंस से रिलेटेड किस तरीके से लिखते हैं, या जब हम रिजाइनेशन करते हैं, मान लीजिए किसी जॉब से हमको रिजाइन करना है तो हम किस तरीके से पत्र को लिखेंगे, किस तरीके से क्या करेंगे, रिजाइनेशन लेटर किस तरीके से तैयार करेंगे, उसका पैटर्न क्या होगा, उसके किस तरीके का फॉर्मेट होगा, किस तरीके के फॉर्मेट पर हम लिखेंगे, किस तरीके की लैंग्वेज होगी, शब्दों का चयन कैसे करेंगे, वो सारी चीज़ें हमको कहाँ करना है वही। ठीक है, इसके बाद फोर्थ पॉइंट आपको पहली यूनिट में ध्यान बनाए रखना है कि प्रोफाइल और बायोडेटा राइटिंग से रिलेटेड कि हम अपना प्रोफाइल कैसे लिखते हैं। जैसे आप फेसबुक पे अपना प्रोफाइल बनाते हो ना बनाते हो, कहीं पर भी आपसे कोई प्रोफाइल बनाने को दिया जाता है तो आप उसके बारे में, प्रोफाइल के बारे में अपने से रिलेटेड कौन-कौन सी इन्फॉर्मेशन को शेयर करते हो, कौन-कौन सी जानकारी को देते हो, या बायोडेटा राइटिंग जब आप लिख रहे होते हो, जैसे अखबार में भी बहुत सारा बायोडेटा होता है, मान लीजिए हमको शादी वगैरह करना होती है तो भी हम अपना पूरा बायोडेटा लेकर के साथ चलते हैं, तो वो बायोडेटा हम किस तरीके से लिखते हैं, उसमें कौन-कौन सी जानकारी को हम इंक्लूड करते हैं, वो सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए। और प्लस में आपको ये भी जानकारी होना चाहिए कि हम लिखते कैसे हैं, सबसे बड़ी चीज़। पहली यूनिट तो हमारी यहाँ से समाप्त हो जाती है। अब दूसरी यूनिट की अगर हम बात करते हैं कि सेकेंड यूनिट में हमारा क्या-क्या चीज़ें पूछा जाएगा। सेकेंड यूनिट में देख लीजिएगा क्या-क्या चीज़ें पूछी जाएंगी। तो element of the short story, ठीक है, कि जो शॉर्ट स्टोरी लिखते हैं हम, कोई लघु कहानियाँ लिखते हैं, छोटी-छोटी कहानियों को, तो उनके कौन-कौन से तथ्य होते हैं, एलिमेंट्स क्या होते हैं, हम किस तरीके से प्लॉट लिखेंगे, प्लॉट आ, कितनी बड़ी प्लॉट होना चाहिए, ये सब चीज़ें, थीम कैसी हो, कैरेक्टराइजेशन कैसा हो, नैरेटिव टेक्निक कैसी हो हमारी, और स्ट्रक्चर एवं लैंग्वेज के बारे में, या प्लॉट हमारा होता क्या है, शॉर्ट स्टोरी का प्लॉट कैसा होता है, थीम, कैरेक्टराइजेशन के बारे में क्या जानकारी है आपको, या नैरेटिव टेक्निक कैसी होती है, स्ट्रक्चर कैसा होता है उसका, लैंग्वेज, क्योंकि हर किसी का प्रोज का प्रोज राइटिंग अलग होती है, फिक्शन राइटिंग अलग होती है हमारी, ठीक है, शॉर्ट स्टोरी राइटिंग अलग होता है, पोएट्री राइटिंग अलग होता है, सबका पैटर्न भी अलग होता है और फॉर्म्स भी अलग-अलग होते हैं, उनकी टेक्निक, नैरेटिव टेक्निक भी अलग-अलग होता है, स्ट्रक्चर, लैंग्वेज, सारा कुछ अलग होता है। तो वही चीज़ें आपको डिस्कस करना है और समझना है, क्योंकि एग्जाम में आपका जो क्वेश्चन पेपर रहना है वो इन्हीं से रिलेटेड रहना है। अगर आप परीक्षा को बहुत सीरियस लेते हो, अच्छे से पास करना चाहते हो, ठीक है, अच्छे अंक अच्छे मार्क लेना चाहते हो, तो ये सब सिलेबस पहली यूनिट दूसरी यूनिट सब तैयार करके जाएगा, क्योंकि फर्स्ट सेमेस्टर में अच्छा परफॉर्मेंस करना है। और ये भी ध्यान रखना कि अगर फर्स्ट सेमेस्टर में फेल हो गए तो नेक्स्ट सेमेस्टर में या फर्स्ट सेमेस्टर में ही आपकी बैक लग गई तो अगर दो से तीन, दो तीन ज़्यादातर सब्जेक्ट में बैक लग गई तो अगले सेमेस्टर में आप प्रमोट भी नहीं होगे, ठीक है। और इसके बाद में एक बात और ध्यान बनाए रखना कि हमारा फर्स्ट सेमेस्टर प्लस में सेकेंड सेमेस्टर दोनों को मिला करके हमारी डिवीज़न बनेगी, ठीक है। तो हमें बहुत सीरियस होकर के एग्ज़ाम देना है और तैयारी भी अभी से कर देना है, क्योंकि अभी से अगर तैयार नहीं करेंगे तो सिलेबस बहुत है, तैयार नहीं कर। हम बात करेंगे थर्ड यूनिट के शॉर्ट स्टोरीज को। शॉर्ट स्टोरीज में हमारे तीन शॉर्ट स्टोरी राइटर को रखा गया है, जिनमें से सबसे पहले का नाम है ओ हेनरी, और इन्होंने कौन सी शॉर्ट स्टोरी लिखी है, the last leaf. इसको अच्छे से तैयार करके जाइएगा, ठीक है। दूसरा हम बात करेंगे एंटन चेखव की, इन्होंने the lament लिखी है। और तीसरे शॉर्ट स्टोरी राइटर हमारे कौन से हैं, गाय डे मोपासेंट, और इन्होंने कौन सा लिखा है, दी डायमंड नेकलेस। क्लियर हो गया। तो एक बार फिर रिपीट करता हूँ, कौन कौन से तीन राइटर, ओ हेनरी को, एंटन चेखव को और गाय डे मोपासेंट को, ठीक है। इनकी तीनों शॉर्ट स्टोरीज को अच्छे से तैयार करके जाना, साथ ही साथ शॉर्ट स्टोरी राइटर के बारे में भी। और अगला शॉर्ट स्टोरी राइटर कौन कौन से हैं, यूनिट फोर में कौन कौन से तैयार करना है, मुल्क राज आनंद को तैयार करना है। इसके बाद में आर के रायन, आर के नारायण को तैयार करना है और अनीता देसाई को, ठीक है, तीन ये तैयार करना है। मुल-, मुल्क राज आनंद की बात करें तो इनका कौन सा शॉर्ट स्टोरी तैयार करके जाना, दी बारबर्स ट्रेड यूनियन। और आर के नारायण की अगर बात करते हैं तो अंडर the banyan tree, और अनीता देसाई की बात करते हैं तो गेम्स एट ट्विलाइट, ठीक है, ये तैयार करके जाना है। इतना क्लियर हो गया। तो आपको ये था हमारा फर्स्ट सेमेस्टर का सिलेबस। फर्स्ट सेमेस्टर में क्या तैयार करके जाना है, इतना, ठीक है, यानी कि फर्स्ट यूनिट, सेकेंड यूनिट और थर्ड यूनिट, इतना क्लियर हो गया। अब अभी तक फर्स्ट, ये ध्यान रखिएगा, फर्स्ट सेमेस्टर अभी ख़त्म नहीं हुआ। फर्स्ट सेमेस्टर में क्या, फर्स्ट पेपर ख़त्म हुआ, एक पेपर में ये चार यूनिट तैयार करके जाना है। अब फर्स्ट सेमेस्टर ही अभी चल रहा है और ये सेकेंड पेपर में क्या-क्या चीज़ें पूछी जाएंगी ये देख लीजिएगा। सेकेंड पेपर की अगर बात करें, क्योंकि आपके इंग्लिश के दो पेपर होंगे फर्स्ट सेमेस्टर में, तो फर्स्ट पेपर की तो बात कर ली। अब जो फर्स्ट सेमेस्टर का सेकेंड पेपर है English literature का, सेकेंड पेपर में क्या-क्या, बाकी मार्किंग का प्रोसीजर वैसा ही रहेगा। इसमें क्या पूछा जाएगा, English prose and writing skill second, English prose में किन किन राइटर्स को तैयार करना है। इनमें से देखो बड़ा मजे, कोई सिलेबस बहुत ज़्यादा है, ध्यान रखना। यूनिट फर्स्ट में ही देख लीजिए, an introduction to Indian English, Indian writing in English. जो भी जितने भी हमारे इंडियन राइटर हैं English literature के, फर्स्ट यूनिट में इनका इंट्रोडक्शन तैयार करके जाना है। इंट्रोडक्शन से मतलब इनकी बायोग्राफी तैयार करके जाना है पूरा आपको। और इंट्रोडक्शन में कौन-कौन है इनको बताना है कि, अ, कंट्रीब्यूशंस, योगदान होता है आप सर अरबिंदो के, टैगोर के, तो एक श्री अरबिंदो हो गए, टैगोर हो गए, के एस वेंकट रमनी। तो कौन-कौन से हैं? एक तो सर अरबिंदो हो गए हमारे, टैगोर हो गए, के एस वेंकट रमनी हो गए, ओके, भवानी भट्टाचार्य हो गए, आर के नारायण हो गए, मुल्क राज आनंद हो गए, सरोजनी नायडू हो गए, कमला मार्कंडे हो गए, नयनतारा सहगल हो गई। ठीक है, ये सभी हैं हमारे जिनका आपको इंट्रोडक्शन तैयार करके जाना है। तो ये बहुत डिटेल है, ये आपको सारी बायोग्राफी पढ़ने में ही बहुत मेहनत करना पड़ेगा, जिसमें सर अरबिंदो की, टैगोर की, के एस वेंकट रमनी और भवानी भट्टाचार्य, आर के नारायण, मुल्क राज आनंद, सरोजनी नायडू, कमला मार्कंडे, नयनतारा सहगल। तो ये सभी toward the growth of Indian fiction writing in English, ये सब आपको इनका इंट्रोडक्शन तैयार करके जाना ही जाना। सेकेंड यूनिट में क्या है, देखो ये इस साल इतना सिलेबस तैयार करके जाना है, बहुत है ये syllabus. Type of prose and prose style में autobiography, biography, memoir, travelogue, practical essay, formal essay, personal essay, ये सभी अच्छे से तैयार करके जाना है। फिर अगर हम बात करें आ, प्रोज डिवाइस में कि कौन-कौन सी चीज़ें हमको तैयार करना है प्रोज डिवाइस में, तो theme, point of view, sentence pattern, imagery, tone और mood, analogy, anecdotes, antithesis, aphorism, diction, inversion, humour and humour and pathos, ये सभी चीज़ें आपको प्रोज डिवाइसेस के रूप में तैयार करना है। तो देखो ये सिलेबस अपने आप में बहुत ज़्यादा है। अगला अगर हम देखें तो नेक्स्ट हमारा क्या है, थर्ड में, ये अपने आप में देखो बहुत है। थर्ड यूनिट में क्या तैयार करके जाना है आपका, फ्रांसिस बेकन का ऑफ स्टडीज और ऑफ ट्रैवल दो तैयार करना है। इसके बाद में चार्ल्स लैम का ड्रीम चिल्ड्रन तैयार करना है, ठीक है। सर रिचर्ड स्टील का स्पेक्टेटर क्लब तैयार करना है। ओलिवर गोल्ड स्मिथ का नेशनल प्रेजुडिस तैयार करना है, ठीक है। इसके बाद फोर्थ यूनिट में आपको क्या-क्या तैयार करना है, वर्जीनिया वुल्फ की profession of professions for women तैयार करना है, एपीजे अब्दुल कलाम का patriotism beyond politics and religion, ठीक है, ये आपको तैयार करना है, यानी कि फ्रॉम our ignited mind.
या अमर्त्य सेन का टैगोर एंड his India करके आपको तैयार करके जाना है। तो ये था हमारा सेकेंड पेपर का सिलेबस। फर्स्ट पेपर और सेकेंड पेपर दोनों का सिलेबस आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, और बाकी अब हम लोग जो वीडियो बनाएंगे वो सेकेंड सेमेस्टर पर बनाएंगे। सेकेंड सेमेस्टर आपका जनवरी के एग्ज़ाम के बाद चालू होगा, लेकिन वीडियो मैं अभी बना दूंगा कि कौन-कौन सी चीज़ें पूछी जाएंगी सेकेंड सेमेस्टर में, उसका सिलेबस क्या है। तो फर्स्ट सेमेस्टर का सिलेबस आपका ख़त्म हुआ यहीं पर, इतनी चीज़ें तैयार करना है। फर्स्ट सेमेस्टर में English literature के दो पेपर होंगे, दोनों पेपर 50-50 नंबर में होंगे, यहाँ पर समझ लीजिएगा। फिर से English literature के दो पेपर होंगे, दोनों पेपर 50-50 नंबर में होंगे। 50-50 नंबर में भी साढ़े सैंतीस सैंतीस नंबर में आपका रिटन एग्जाम होगा, ठीक है। और इसके बाद में साढ़े बारह नंबर आपको स्कूल से तर, स्कूल की तरफ से ही दिए जाएंगे। और नेक्स्ट हम लोग चर्चा करें तो इसमें दो पेपर होंगे, ठीक है। फर्स्ट पेपर का सिलेबस अलग है, सेकंड पेपर का सिलेबस अलग है। दोनों पेपर अच्छे से तैयार करके जाइएगा और ये दोनों पेपर आपको जनवरी तक हर हाल में तैयार कर ही लेना है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। जय हिंद, जय भारत साथियों।